तो दोस्तों आज के वीडियो में भी 50 क्वांटिटी से लाइव ट्रेड करके मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए निफ्टी में, क्या हमारा माइंडसेट होता है, क्या साइकोलॉजी होता है, ये सब आपको समझना पड़ेगा। देखिए आज एक्सपायरी का दिन है, बहुत सोच समझ के ट्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, टाइम डिके वगैरह से जितने लोग नहीं उनको नहीं पता है कि ऑप्शन रखता है टाइम डिके, जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक है। ये सब चीज़ें क्या है ना, अपने माइंड में आपको पहले से सीखते टाइम आपको समझना है कि हमें कैसे ट्रेड करना चाहिए। जैसे आज एक्सपायरी है तो कुछ आपको अलग चीज़ मैं दिखाने का प्रयास करूंगा, कोशिश करूंगा, ट्राई करूंगा, ताकि आप लोगों को हर चीज़ समझ में अच्छे तरीके से आए कि यार कैसे ट्रेड करना चाहिए, क्या हमारा रिस्क मैनेजमेंट होता है, क्या प्रॉफिट क्या लॉस होता है। देखिए प्रॉफिट लॉस एक अलग पार्ट है मार्केट का, लेकिन आपको एक डायरेक्शन में जो ट्रेड करने को मिलता है अच्छे तरीके से आप लोग ट्रेड करेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, तभी आप लोग क्या है सक्सेसफुल बन सकते हैं, ठीक है। रिस्क वार रिस्क रिवार्ड रेशियो वगैरह ये सब मैनेज करना पड़ता है, क्या है पूरा डिटेल में हम आपको बात करेंगे और लाइव ट्रेड करके दिखाएंगे पचास क्वांटिटी कैसे हम लोग ट्रेड करते हैं, कैसे प्रॉफिट होता है, कैसे लॉस होता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको नहीं मेरा नाम महेंद्र, आप देख रहे हैं अपना चैनल Daily Help Trading. चलिए वीडियो को फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो फाइनल आगे वीडियो देखिए, यहाँ पर मेरा दस हज़ार छः सौ दस रुपये का एक में लॉस हुआ और एक में ग्यारह सौ पच्चीस रुपये का लॉस हुआ है। ये दोनों लॉस के बारे में बात करते हैं। अभी आपके लिए मैं 50 क्वांटिटी काम करने वाला हूं, तो आपको दिखाऊंगा किस तरीके से 50 क्वांटिटी से देखिए काम करना है। आपको हमेशा से इतना ध्यान देना है कि आपको अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के ऊपर काम करना है। ये तो मेरा जो ट्रेड था ये मेरा रियल ट्रेड था, मैं ऐसे ही ट्रेड करता हूँ। इसके बारे में भी बात करते हैं। चलिए आपके लिए मैं पचास क्वान्टिटी पहले काम करता हूँ, फिर आपको बात करते हैं, बताते हैं क्या मेरा साइकोलॉजी है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपके लिए भाई सत्रह हज़ार नौ सौ का पुट में मैंने यहाँ पर पचास क्वान्टिटी बाई किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ समझिए, अब यहाँ पे मेरा देखिए दस पॉइंट का स्टॉप लॉस है, ठीक है, टेन पॉइंट का स्टॉप लॉस है। तो यहाँ पर टेन पॉइंट का टारगेट भी रहेगा, मतलब वन इस टू वन पे यहाँ पे जाना है। अब मतलब क्या हो गया, यहाँ पर मेरा पाँच सौ रुपये का रिस्क है और पाँच सौ रुपये का रिवार्ड है। क्यों? क्योंकि भाई हम सीख रहे हैं, ठीक है। जितने भी लोग नए हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। आप लोग जब सीखेंगे ना तो सीखते टाइम आपको सिर्फ यही करना है कि पचास क्वांटिटी से ही काम करना है। और देखिए आज एक्सपायरी के दिन है, अब बात करते हैं इन दोनों ट्रेड के बारे में कैसे मेरा लॉस हुआ। देख सकते हैं यहाँ पर जो लॉस हुआ है ग्यारह हज़ार सात सौ रुपये के आसपास में कुछ लॉस दिखा रहा है। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने ट्रेड किया था सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के पुट में, तो यहाँ पर देखिए कि ये एक्सपायरी है आज के दिन में, तो तेरह अप्रैल का एक्सपायरी यहाँ पर तेरह अप्रैल, मतलब ये दो दोनों मैंने ट्रेड किया हुआ है, ये आज के एक्सपायरी में किया गया है। लेकिन जितने भी लोग नए देखिए ये कभी गलती मत करना आप भूल करके भी एक्सपायरी के दिन क्या करना है, आपको अपना कॉन्ट्रैक्ट चेंज कर देना है, ठीक है। ये गलती मत करना भाई। जब आप प्रो बन जाएंगे तब तो आप इसमें भी काम कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अगर नए हैं, मैं देखिए इसमें अगर बीस अप्रैल वाले मतलब नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में अगर मैं आपके लिए मैं पचास क्वान्टिटी लेकर के आपको दिखा रहा हूँ, तो क्यों, ये आपको सीखने के लिए, समझने के लिए कि इसका बहुत बड़ा असर पड़ता है। आज क्या होता है, आज के दिन में भाई ऑप्शन सेलिंग में ज़्यादा पैसा बनता है, मतलब आराम से पैसा बनता है। क्यों? क्योंकि आज एक्सपायरी आपको पता है कि तीन बजे तक प्रीमियम जो रहेगा वो जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो जाता है, ठीक है। मार्केट अगर मोमेंटम करता भी है तो प्रीमियम अचानक में बढ़ेगा, लेकिन जैसे एक आध कैंडल नीचे आएगा तुरंत प्रीमियम नीचे आ जाएगा, मतलब आधा आ जाएगा। दस रुपये बढ़ा रहेगा तो एक कैंडल नीचे आने से ये पाँच रुपये आ सकता है, चार रुपये आ सकता है, छः रुपये आ सकता है प्रीमियम। तो ये क्या होता है, टाइम डीके। ये टाइम डीके आपको हमेशा ध्यान देना है कि एक्सपायरी के दिन हमेशा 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 आपको अगले कॉन्ट्रैक्ट पे काम करना है। ये चीज़ आप ध्यान देना हमेशा, तो आपको क्या होगा, आपका रिस्क रिवार्ड जो होगा ना, आप अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं, वहाँ पे आपको दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए एक चीज़ समझिए, मेरा यहाँ पर जो स्टॉप लॉस हिट हुआ है ये टेन पॉइंट का है, टेन पॉइंट का हुआ स्टॉप लॉस मेरा हिट हुआ है। अब क्वांटिटी कितना था मेरा, यहाँ पर वन के क्वांटिटी था, मतलब एक हज़ार क्वांटिटी। अगर भाई दस रुपया मेरा स्टॉप लॉस है तो कितना हिट होगा, दस हज़ार जाएगा। मिलता तो कितना मिलता, दस हज़ार मिलता। अब देखिए जितने लोग नए हैं उनकी मैं बात बोल रहा हूँ, इनको ना ये अमाउंट बहुत बड़ी लग रही होगी कि दस हज़ार छः सौ रुपया चला गया, सर जी दस हज़ार छः सौ रुपया चला गया। भाई मैं इसलिए बोलता हूँ कि मैं ज़्यादा क्वान्टिटी से आप लोगों को ट्रेड करके नहीं दिखाना चाहता। अगर यहाँ पर भी एक हज़ार क्वान्टिटी होती तो यहाँ पर अभी जो प्रॉफिट होता ना चार हज़ार पाँच हज़ार दिखता। बात समझ रहे हैं ना? मैं यही हमेशा समझाने का ट्राई करता हूँ आपको कि जितना बड़ा क्वांटिटी उतना बड़ा प्रॉफिट उतना बड़ा लॉस। लेकिन आपको क्या करना है, आपको हमेशा जब पहले प्रैक्टिस करना है स्टार्टिंग टाइम पे, तो आपको पहले पचास क्वांटिटी से ही करना है। अगर आप दस रुपये का स्टॉप लॉस है या बारह का है या पंद्रह का है या पाँच का है या आठ का है, ठीक है, निफ्टी में मिल जाता है। मैंने पाँच रुपये का स्टॉप लॉस करके दिखाया है, यहाँ पर दस रुपये का भी करके दिखाया है, कल के ट्रेड में मैंने बारह रुपये का भी स्टॉप लॉस करके दिखाया था। तो यहाँ पे दस पॉइंट का स्टॉप लॉस है। क्यों? क्योंकि भाई देखिए अगर यहाँ पे लॉस होगा तो कितना होगा, पाँच सौ रुपये होगा, पाँच सौ रुपये होगा। हो सकता है पाँच सौ रुपये किसी के लिए बहुत बड़ी बात है भाई, दिन में कमाता होगा कोई आदमी दो सौ, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, बारह घंटा काम करके ही लोग कमाते हैं, यही सब काम करते हैं, यही कमाते हैं, और कैसे कमाते हैं। तो आपको जब सीखना है स्टॉक मार्केट में तो आपको लॉस देना पड़ेगा, इतना तो समझ के चलना है। लेकिन जब भी आपको लॉस देना है उस लॉस से हमेशा सीखना है। तो जब पचास क्वालिटी से आप काम करेंगे और अच्छा जानकारी लेके काम करेंगे, अच्छे तरीके से सीख करके काम करेंगे, तब तो भाई यहाँ पे ना अच्छा पैसा पचास क्वांटिटी से ही बन जाता है। अभी देखिए मैंने दो तीन दिन से जो ट्रेड करना आप लोगों के लिए स्टार्ट किया है, हालांकि ये तो रेगुलर रहेगा, दो तीन महीने तक ऑटोमेटिक ये आपके लिए ट्रेड चलता ही रहेगा अब, ठीक है। यहाँ पर क्वांटिटी अभी पचास आपके लिए है, फिर सौ होगा, फिर दो सौ, फिर तीन सौ, फिर पाँच सौ, फिर हज़ार, फिर पंद्रह सौ, फिर अठारह सौ क्वांटिटी से मैं ट्रेड करके दिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन ये जो ट्रेड मैंने किया है आज के दिन, तो यहाँ पे क्या हुआ है, टाइम डीके, टाइम डीके के वजह से यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ है ज़्यादा से ज़्यादा।
ये मेरा स्टॉप लॉस। अभी इसको कवर करने का कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमें क्या करना है, 1500 क्वांटिटी अगर अभी ले लेंगे, ठीक है भाई, और 10 पॉइंट पे काम कर दिए, तब ये सब जितना लॉस है सब कवर हो जाएगा, थोड़ा प्रॉफिट में भी चले जाएंगे। समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ? आराम से देखिए, 10 रुपया, 15 रुपया, 20 रुपया, ये सब निकालना निफ्टी में बहुत ईजी है। आपको बहुत बड़ा लगता होगा, लेकिन मैं वही सिखाता हूँ अपने चैनल पे कि आपको कैंडल स्टिक पे काम करना है, चार्ट पैटर्न पे काम करना है। ये सब जो चीज़ें मैं सिखाता हूँ ना, ये सब रियल चीज़ है और प्योर प्राइस एक्शन पे काम सिखाता हूँ, ठीक है। ये प्राइस एक्शन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी पे आपको ज़्यादा मज़ा आएगा काम करने में, सीखने में, समझने में। थोड़ा आपको मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन रियल चीज़ मैं सिखाता हूँ। मार्केट का जो लैंग्वेज है वही आपको सिखाता हूँ, बताता हूँ। तो इतना आपको हमेशा ध्यान देना है। तो यहाँ पे देखिए जो प्रॉफिट चल रहा है भाई दो सौ पचहत्तर रुपये के आसपास में चल रहा है। तो यहाँ पर या तो देखिए मेरा पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस जाएगा, या तो पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट लेकर के मैं आज निकलने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या होता है, प्रॉफिट मिलता है कि इसमें भी स्टॉप लॉस जाता है। वैसे तो कॉन्ट्रैक्ट दे सकते हैं कि बीस अप्रैल वाले में तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है कि टाइम डीके लग जाएगा, ये वो फलान ढिकान, ये सब चीज़ का प्रॉब्लम इसमें नहीं होने वाला है। यहाँ पर दिक्कत किसी भी चीज़ का नहीं होने वाला है टाइम डीके को लेकर के। अब जितने लोग नए हैं बोलेंगे सर टाइम डीके क्या होता है। टाइम डीके भैया देखिए, हर गुरुवार के दिन क्या होता है ना, एक्सपायरी होती है। एक्सपायरी में क्या होता है, ऑप्शन आपका जीरो हो जाता है, ठीक है, एक्सपायरी में आपका ऑप्शन जीरो हो जाता है। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ना, ये आपको धीरे धीरे ही समझ में आएगा। मैं इसीलिए बेसिक से स्टार्ट करता हूँ, सब कुछ बेसिक से एकदम सिखाना स्टार्ट करता हूँ। तो बेसिक से जब सीखेंगे भाई तभी आप प्रो बन सकते हैं। अब सोचिए अगर सीढ़ी है तो आप कदम पहले नीचे से रखें तब वो धीरे धीरे ऊपर करके जाएंगे। अब कहिए आपको अगर यहाँ का नॉलेज दिया जाए और ये सब आपको पता ही नहीं है तब तो भाई आप तुरंत मार्केट से बाहर हो जाएंगे। इसलिए मैं कवर करता हूँ एकदम बेसिक चीज़ें। बेसिक सीखेंगे तभी आप एडवांस बन सकते हैं, बिना बेसिक का कोई एडवांस बन ही नहीं सकता। तो देखिए थोड़ा सा प्रॉफिट यहाँ पर इंक्रीज होता दिख रहा है, चार सौ के आसपास, चार सौ बाईस, चार सौ सैंतीस। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर अपना टारगेट चल रहा है। तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर प्रॉफिट तो चल रहा है पुट साइड में। वैसे मार्केट तो आज पुट साइड में ही जाने वाला है क्योंकि थोड़ा न्यूज व्यूज भी था। तो क्या होता है ना, देखिए ये सब चीज़ें होती हैं ना, जब आप प्रो बनेंगे भाई तो आपको ऑटोमेटिक अच्छे तरीके से कुछ सब कुछ समझ में आने लगेगा कि क्या चार्ट कैंडल स्टिक पैटर्न है, क्या सब कुछ काम करना है, किस तरीके से काम करना चाहिए। ये सब चीज़ें आपको ऑटोमेटिक आपके दिमाग में रहेंगी। तो प्रॉफिट देखिए यहाँ पे चार सौ सैंतालीस, चार सौ बीस इंक्रीज होता दिख रहा है कुछ हम लोगों को। इसलिए मैं बोलता हूँ अगर यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा पाँच सौ जाएगा, देखिए टारगेट आ गया, पाँच सौ बारह दिखा गया, पाँच सौ सत्रह दिखा गया, मतलब हम लोग अपने टारगेट पे वन इस टू वन पे आ चुके हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे मैं प्रॉफिट बुक करने वाला हूँ क्योंकि मेरा जो टारगेट है वो आ चुका है। मैंने पहले बोला कि पाँच सौ रुपया तो जाएगा या तो पाँच सौ रुपये आएगा, तो देखिए चार सौ बानवे का यहाँ पे प्रॉफिट बुक हुआ है।
तो चलिए अब चार्ट पर समझते हैं लॉजिक क्या है। मेरा पचास क्वान्टिटी आप लोग को जो मैं बाई किया था, क्योंकि मैं बाई करता हूँ उसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ, तो अभी लॉजिक बताएंगे चार्ट पर। तो चलिए सीधा चलते हैं चार्ट पर, उसके बताते हैं लॉजिक क्या है आपके लिए जो मैं बाई किया था।
चलिए तो लॉजिक समझने का ट्राई करते हैं किस तरीके से मैंने ट्रेड बनाया था अपना, जो आपको लिए पचास क्वान्टिटी भी था। तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है, मार्केट खुला ऊपर गया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लेकर नीचे आया, ठीक है। यहाँ पर मैंने ट्रेड लिया था पचास क्वान्टिटी से, तो ऊपर रजिस्टेंस देख करके और यहाँ पर रजिस्टेंस लगे, जब मार्केट नीचे आई बड़ी कैंडल एक बना दी, उसके बाद ऊपर रिट्रेसमेंट करने गई, फिर जैसे ही नीचे आई भाई यहीं पर मेरा एंट्री बना था जो आपके लिए मैं पचास क्वांटिटी से जो पे ट्रेड किया गया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है अच्छे तरीके से कि ये जो मैं ट्रेड किया था लॉजिक यही था कि यहाँ पर रेजिस्टेंस है, मार्केट ओपन हुआ ऊपर गया, फिर यहाँ से नीचे आया, ठीक है। तो ट्रेड करने का पीछे का लॉजिक यही है कि रेजिस्टेंस से क्या हो रहा है, मार्केट रिवर्स हो रहा है, रेजिस्टेंस लेकर के मार्केट क्या हो रहा है, रिवर्स हो रहा है। एक बड़ी कैंडल आ गई, ठीक है, ऊपर गया रिट्रेसमेंट के लिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम देखेंगे कोई कैंडलस्टिक पैटर्न बना हुआ है कि नहीं बना हुआ है, रिवर्सल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे कंफर्म करेंगे क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं कि चार पांच कैंडल बनी हुई है, तो हम तुरंत क्या करेंगे, अपना कैंडलस्टिक खोजेंगे कि हाँ यार यहाँ पे बन चुका है, चलिए अब ट्रेड यहाँ पे बन सकता है। तो यही पीछे का लॉजिक था दोस्तों। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और लर्निंग पॉइंट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।